Vivo V25 Pro, जी हाँ, लॉन्च हो चुका है। आपने बहुत सारे वीडियोस देख लिए होंगे। तो यहाँ हम ऑनेस्ट वाला आपको ओपिनियन देने वाले हैं। ऑनेस्ट, जी हाँ, कतई ऑनेस्ट। यहाँ पे कोई माल मसाला नहीं है, जैसे आप देख सकते हैं हाथ खाली है, किसी भी तरह का रिव्यू यूनिट नहीं है। बट वैसे रिव्यू यूनिट पाने के लिए हम नहीं कर रहे, लेकिन ऑनेस्टी यहां पर बचपन से सिखाया जाता है is the best policy. तो इसी honesty is the best policy के साथ लेते हुए
ये का बवासीर बना दिए हो, साला हाथ झंझना जाता है।
यहां पर मैं आपको कंप्लीट इन डिटेल सच्चाई, जो भी वीडियोस अभी तक आपने देखे, क्योंकि कुछ लोगों ने Reno 8 Pro को भी खराब बोला हुआ है and they are really popular, और Vivo V25 Pro के तो आपने ढेर सारे वीडियोस देख चुके होंगे अभी तक।
अब 1500 में भोसड़ी के AK-47 चाहिए तुमको।
तो सबसे पहले तो रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि दोस्तों अगर चैनल पे नए हैं और कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नहीं तो कमेंट करें कुछ सुधार की अगर जरूरत हो तो। तो Vivo V25 Pro यहां पर लॉन्च हो चुका है, जो हाईएस्ट वेरिएंट है 12+256, वो 40,000 रुपए में 1 रुपए कम कीमत पर लॉन्च हुआ है। और ब्रांड इसे यहां पर डिस्काउंटेड रेट पे, मतलब अगर फोन पुराना वाला बायबैक कराते हैं flipkart पे, फिर HDFC के कार्ड्स वगैरह के ऑफर, ये सारा कुछ मिला करके अगर डिस्काउंट्स लेते हैं तो आपको 22,500 रुपए का पड़ेगा। बहुत ही सुनने में मजा आ रहा है, बहुत ही बेहतरीन यहाँ लग रहा है, बहुत ही बढ़िया, नो डाउट तगड़ा है। अगर पुराना फोन देते हैं, अब बट ऑब्वियस है कि 7,000 रुपए का जो एडिशनल डिस्काउंट है, वो एडिशनल डिस्काउंट तो आपको 10,000 वाले फोन पे तो नहीं मिलेगा, that is for sure. तो उसके लिए आपको एक महंगा फोन बायबैक में देना होगा। टेक्निकली यहां पर HDFC पे आपको यहां पे बाय डिफॉल्ट अगर HDFC का कार्ड है तो यहाँ पे डिस्काउंट्स वगैरह लेकर के आप इसे ले सकते हैं। 12+256 वाला वेरिएंट इस फोन में आता है MediaTek Dimensity 1300 का चिपसेट और ये 6 नैनोमीटर बेस्ड चिपसेट है। बैटरी इसके अंदर मिलता है 4830 mAh की बैटरी दोस्तों, बहुत बड़ी बैटरी है। और 80 वॉट का चार्जर इनसाइड the box मिलता है, लेकिन फोन सपोर्ट करेगा सिर्फ 66 वॉट को। इस चीज को भी ध्यान में रखिएगा, 66 वॉट को सपोर्ट करेगा और 80 वॉट का चार्जर इनसाइड the box आपको मिल रहा है। इस फोन में किसी भी प्रकार का IP rating नहीं है। यहां पर आपको सबसे बड़ी चीज इस फोन की जो उपलब्धि है वो है इसका LPDDR4X। इस फोन में जो रैम आपको दिया जा रहा है वो LPDDR4X दिया जा रहा है, जो कि आप 40,000 रुपए लगाइएगा तो आपको LPDDR4X। वही मुझे लगता है Redmi को यार सीखना चाहिए, LPDDR5 दे रहा है, क्यों दे रहा है वो भी 30,000 रुपए के अंदर। अगली चीज यहाँ पे बात कर लेते हैं कैमरा के बारे में। बहुत ज्यादा बड़ाई की जा रही है, जो भी मैंने भी, क्योंकि मैंने भी रिसर्च किया थोड़ा, मैंने भी बहुत सारे वीडियोस वगैरह देखे बड़े बड़े यूट्यूबर्स के जो बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हैं, और वीडियोस देखने के बाद मैंने सब जगह नोटिस किया कि कैमरा की बहुत बड़ाई की जा रही है, कैमरा अच्छा है, मतलब एक जेन्युइनिटी जो होती है उसको क्रिएट करने की कोशिश की गई है। लो लाइट कंडीशंस में ठीक ठाक आते हैं, not that great. लेकिन हम यहाँ पे मुद्दे की बात करेंगे, क्योंकि 40,000 रुपए पेड़ पे नहीं उगते हैं।
एंड डेफिनेटली 40,000 रुपए के हिसाब से फोन भी वैसा होना चाहिए। तो ब्रांड बोल रही है कि हमने यहां पर आपको कैमरा दिया है 64 + 8 + 2 मेगापिक्सल, फ्रंट में 32 मेगापिक्सल, हमने OIS का सपोर्ट दिया है और EIS का भी सपोर्ट दिया है रेयर कैमरा में। फ्रंट में यहां पर रिकॉर्ड कर सकते हैं आप फुल HD में ही 4K recording, सामने की कैमरा में आपको वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं मिलता है। रेयर कैमरा में 4K 60 FPS तक आप यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं एज यूजुअल जो हमने वीवो के फोन्स में देखे हैं। लेकिन मैंने बहुत रिसर्च किया, flipkart से लेकर वीवो के ऑफिशियल वेबसाइट तक और यूट्यूब पे जितने भी अनबॉक्सिंग वीडियोस थे और रिव्यू वाले, वो सारे के सारे मैंने छान डाले, कहीं पर भी vivo V25 Pro का कैमरा सेंसर के बारे में डिस्कस नहीं किया गया है कि सोनी का है, ओमनीविजन है, सैमसंग का है, कौन सा सेंसर इस्तेमाल किया गया है कैमरा में, किसी ने भी ना ही बात की है, ना ही कहीं flipkart या वेबसाइट या किसी भी जगह पर इसके बारे में डिटेल्ड बातें नहीं की गई है। इन शॉर्ट इसका एग्जिस्टेंस ही खत्म है। तो मुझे जहां तक लगता है कि इस फोन में शायद ओमनीविजन सेंसर होना चाहिए या फिर सैमसंग का GW1, ये दोनों में से आप क्या सोचते हैं, या अगर आपके पास इसका पुख्ता सबूत है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ताकि दूसरे जो हमारे व्यूअर है उनको भी यहां पर आइडिया लग सके और एक सटीक जानकारी मिल सके, क्योंकि honesty is the best policy हमने बचपन से सीखा है, तो हमें तो फॉलो करना है। तो अगर आप में से किसी को पता है कि vivo V25 Pro के अंदर कौन सा यहाँ पे सेंसर है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। बट यहाँ पे मैंने वेबसाइट वीवो के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी गया, flipkart पे भी गया, सब जगह मैंने ढूंढा, कहीं पर भी vivo V25 Pro के कैमरा सेंसर के बारे में जिक्र नहीं किया गया है। तो OIS, EIS, ultra night mode video, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं। नो डाउट वीवो इसमें बहुत ही महारत हासिल किया हुआ है। सॉफ्टवेयर के ट्वीक्स के थ्रू यहाँ पर बहुत सारे वो चेंजेस करके आपको अच्छा यहाँ पे इमेजेस तो दे देगा, लेकिन इसकी औकात तब पता चलेगी जब आप इसे प्रिंट कीजिएगा, तो एग्जैक्टली पता चलेगा कि क्वालिटी कैसी है। वैसे vivo V25 Pro सुनने में तो स्पेक्स में बड़ा अच्छा लग रहा है। इस फोन में LPDDR4X मिलता है, LPDDR5 दुनिया दे रही है, भाई वीवो है, हम कुछ भी दे सकते हैं। प्लस यहाँ पे Reno 8 Pro को एक समय पे हमारे सबसे बड़े सो कॉल्ड जो ज्ञानी जी है, उन्होंने बोला कि भाई Reno 8 Pro is a worst phone. तो vivo V25 Pro के अंदर ऐसा क्या है
पैसा ही पैसा होगा।
जहां पर आप इस फोन को बड़ाई करते थक नहीं रहे, काफी बेहतरीन स्पेक्स इसके बारे में बता रहे हैं, इसके बारे में आप बात ही नहीं कर रहे हैं कि इस फोन में भाई बहुत सारी चीजें मिसिंग है। एटलीस्ट Reno 8 Pro के अंदर आपको स्पेशली एक NPU मिलता है, सोनी के सेंसर्स मिलते हैं, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अमेजिंग है। Vivo V25 Pro complete ये प्लास्टिक फ्रेम पे आता है, जैसे Reno 6 Pro के हमने अंदर देखा था। Reno 6 Pro में जो पूरा मेटल जैसा वो फिनिश लगता है, but that is complete plastic. Same Reno 6 Pro वाला ही वेरिएंट जो डिजाइन है उसे ही उठा करके कॉपी पेस्ट किया गया है Vivo V25 Pro के ऊपर। यहाँ पर AG आपको मिल जाता है बैक में, जहां पे कलर चेंजिंग वगैरह Vivo के फोन्स में हमने अक्सर देखा हुआ है, इसमें भी कलर चेंजिंग मिल जाता है, तो कुछ ज्यादा हाइप वाली चीज नहीं है। पास्ट में ऑलरेडी Vivo के फोन्स में हमने देखे हुए हैं, यहाँ पर भी है। लेकिन कलर चेंजिंग वाला जो है ये सिर्फ और सिर्फ इनका एक जो वेरिएंट आता है उसी के अंदर ये स्पेशली दिया गया है, जो कि सी ब्लू कलर करके है, उसी के अंदर ये कलर चेंजिंग वाला टेक्नोलॉजी काम करेगा। बाकी दूसरे वाले अगर कलर्स लेते हैं तो उसके अंदर ये चीज नहीं मिलेगा। अगली चीज, Vivo V25 Pro के अंदर कहीं पर भी IP rating के बारे में बात नहीं की गई है। 40,000 रुपए आप डालिएगा एक फोन में, या फिर अगर हम 8GB वाला वेरिएंट लें 36,000 रुपए भी अगर आप डालिएगा, डिस्काउंट वगैरह करके मान लेते हैं 32,000 भी डालिएगा, भाई IP rating नहीं है फोन के अंदर, तो IP rating इस फोन में आपको नहीं मिलता है। अगली चीज बात कर लेता हूं, वो है इस फोन में किसी भी तरह का लिक्विड कूलिंग, वेपर कूलिंग नहीं है, जहां पे ब्रांड भर भर के आज के समय में बोलती है हम लिक्विड कूलिंग दे रहे हैं, वेपर कूलिंग दे रहे हैं। यहां पर Vivo V25 Pro के अंदर आपको नहीं नेटवर्क लिक्विड कूलिंग, नहीं वेपर कूलिंग, ऐसा किसी भी प्रकार का कूलिंग वाली टेक्नोलॉजी इसके अंदर नहीं दी गई है। फन टच OS है, सब संभाल लेगा, नो डाउट। ब्लोटवेयर्स मिल जाता है, जोश मौज टकाटक पता नहीं बहुत कुछ मिल जाता है, तो फन टच OS है, सब कुछ हैंडल कर लेगा। हाँ, थोड़ा स्लो तो एनिमेशन है और ज्यादा कुछ तो है नहीं, so there is no problem. Vivo V25 Pro बहुत ही बखूबी तरीके से यहाँ सारी चीजों को हैंडल कर लेगा। और 120 हर्ट्ज का यहाँ पर आपको POLED display मिलता है, बट ऑब्वियस है POLED है, मोटोरोला के सस्ते वाले फोन्स में हमने देखे हुए हैं, थोड़ा इन्हेंस्ड है, ब्राइटनेस वगैरह ज्यादा बेहतरीन है। डेफिनेटली है, वो 15,000 के फोन में POLED डाल के देता है, ये 40,000 रुपए के फोन में POLED डाल के दे रहा है, डिफरेंस क्या है? ठीक है, POLED है इसके अंदर, डिस्प्ले क्वालिटी नो डाउट अच्छी मिल जाएगी। Reno 6 Pro से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड है, जी हाँ, इसकी जो डिस्प्ले की क्वालिटी डेफिनेटली आपको कॉन्ट्रास्ट वगैरह काफी बढ़िया मिलेगा, ब्राइटनेस वगैरह अच्छी मिलेगी। अब ये प्रैक्टिकली बोल रहा हूं कि एक्चुअली यहाँ पे डिस्प्ले आपको क्वालिटी काफी अच्छी मिलेगी। POLED है होते हुए भी ब्राइटनेस लेवल्स वगैरह काफी अच्छा यहाँ पे Vivo ने रखा है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि इसके अंदर जो आपको MediaTek Dimensity 1300 का जो चिपसेट मिलता है, ये 90 हर्ट्ज FPS तक भी गेमिंग में सपोर्ट करता है। नो डाउट काफी बढ़िया ये चिपसेट है, लेकिन 40,000 रुपए और वहीं Redmi K50i आपको 26,000 रुपए में MediaTek Dimensity 8100 आपको दे रहा है, जो कि 1300 के कंपैरेटिवली नो डाउट तो काफी बढ़िया है। हाँ, एक चीज मैं जरूर बोलूंगा कि Vivo V25 Pro definitely Redmi K50i से कैमरा में तो बेटर होगा, बट उसके लिए 40,000 रुपए भाई, जिसके कैमरा सेंसर का पता नहीं है, IP rating जिस फोन में नहीं है, प्लास्टिक बिल्ड जहां मुझे मिल रहा है, कलर चेंजिंग के नाम पे 40,000 रुपए, चलो 36,000 वाला भी डिस्काउंट लेता हूं वो भी भाई दोनों सेंस में अगर मैं देखता हूं 8GB या फिर 12GB दोनों सेंस में मैं देखता हूं तो this is much over priced. Specs हर बार की तरह Vivo ने फिर से यहां पे बहुत सारे मिसिंग कर दिए हैं।
कैमरा सेंसर कहीं पर भी कोई डिस्क्लोजर नहीं है। फन टच OS improvements हो रहे हैं धीरे धीरे, बट अभी भी लैगी वही पुराना वाला चल रहा है, ज्यादा बेटर आपको नहीं मिलेगा। अगर आप यहाँ पे ऑक्सीजन OS, colour OS या फिर MIUI, Realme, ये सब अगर आप Realme UI ये सब इस्तेमाल किए हैं तो आप अंदाजा वो डिफरेंस महसूस कर पाएंगे कि भाई Vivo V25 Pro का जो यहाँ फन टच OS है इनके आसपास भी नहीं फटकता है परफॉर्मेंस में या फिर आपको यूजर एक्सपीरियंस में। तो मेरा पर्सनली मानना है कि 40,000 रुपए एक ऐसे फोन में आप डालिएगा जिसका कैमरा सेंसर का आता पता नहीं है, जिसका पूरा का पूरा फोन ही प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी है। चलो ये भी मैं एक टाइम पे मान लेता हूँ, एक्सेप्ट कर लेता हूँ, क्योंकि Reno 6 Pro भी आता था 40,000 रुपए में, लेकिन उसकी जो बिल्ड क्वालिटी या फिर उसके अंदर जो स्पेक्स मिलते थे इससे तो फार बेटर था। बहुत तरह की चीजों में कैमरा इससे तो फार बेटर था, एटलीस्ट वहां पे पता तो था हमें कि कौन सा सेंसर इस्तेमाल किया गया है। हाँ, हर बार की तरह वीवो ने यहाँ पर भी फ्रंट कैमरा में 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं दिया है। तो ओवरऑल मेरी ये अपनी पर्सनल सोच है, मैंने ये honesty is the best policy को फॉलो किया है और आपको यहाँ मैं बता रहा हूँ LPDDR4X 40,000 रुपए के फोन में भाई साहब कतई हजम नहीं होता है। मुझे बताइए वीडियो आपको कैसा लगा है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पे नए हैं दोस्तों तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस जरूर क्लिक कर लें। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, Vivo V25 Pro, are you gonna give it a try? Let me know in the comment box. तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। Tata, bye bye.